हेलो फ्रेंड्स, आज एक गुड न्यूज़ आया है जिसके बारे में यहाँ पे मैं डिस्कस करने वाला हूँ और आपको क्या गुड न्यूज़ है वही बताने वाला हूँ। तो वीडियो को ज़रूर पूरा देखें और ये काफ़ी अच्छी बात आई हुई है। जो न्यूज़ है वो है the Institute of Cost Accounts of India की तरफ से। इसे आज ही जस्ट लेटेस्ट नोटिफाइड किया गया है, जिसे मैं आपके थ्रू अपडेट कर रहा हूँ। अपडेट क्या है फुल वीडियो देखिएगा ताकि आपको पता चल जाए। 14 जनवरी को लेटर हेड पे साइन हुआ है और यहाँ पे Notification जो आया है वो किसके रिगार्डिंग है, यहाँ पे आपको पोस्टर से पता चली गया होगा। सब्जेक्ट है इंट्रोडक्शन ऑफ न्यू प्रैक्टिकल, यहाँ पे वर्ड है new practical training scheme for the student registering intermediate course for December 2020 terms examination onwards. तो यहाँ पे न्यू प्रैक्टिकल ट्रेनिंग स्कीम को लागू कर दिया गया है। कब से होने वाला है? जो लोग दिसंबर 2020 एग्जामिनेशन टर्म्स के लिए अप्लाई करने वाले हैं, यानी जो लोग रजिस्टर करेंगे स्टूडेंट, जो भी न्यू रजिस्ट्रेशन होंगे उनके लिए यहाँ पे अप्लीकेबिलिटी हो जाएगी 15 मंथ्स की ट्रेनिंग। तो क्या क्या डिटेल है आइए एक एक करके यहाँ पे आपको फुल मैं बताता हूँ, तो वीडियो को ध्यान से सुनिए और देखिए। यहाँ पर as per approved by the council in its जो मीटिंग हुई थी यहाँ पे 322nd meeting 21/8/2019 को हुआ था रिगार्डिंग प्रैक्टिकल ट्रेनिंग स्कीम के लिए, उसे नोटिफाई किया गया है यहाँ पे। और यहाँ पे जो फर्स्ट पॉइंट है, under this scheme students are required to undergo a practical training for a period at least 15 months instead of 6 months। यानी 6 मंथ्स की बजाय आपको अब 15 मंथ्स जो भी नए रजिस्ट्रेशन होंगे उनको करना होगा। तो ये काफ़ी न्यूज़ है, बट यहाँ पे वर्ड आपको ध्यान रखना है, new practical training scheme for the students registering in intermediate. जो रजिस्टर करेंगे इंटरमीडिएट में 2020 दिसंबर एग्जामिनेशन और उसके बाद के लिए, उनके लिए ये एप्लीकेबल होगा, ना कि जो पहले से ही रजिस्टर्ड हैं। तो यहाँ पे ये अभी और भी क्लियरिटी क्या होगा उसके रिगार्डिंग यहाँ पे Notification आने बाकी हैं, तो वो देखेंगे। लेकिन यहाँ पे जो न्यू रजिस्ट्रेशन होगा यानी दिसंबर एग्जामिनेशन टर्म के लिए, सपोज आपने जून में क्वालिफाइड किया फाइनल फाउंडेशन कोर्स और आप एंटर कर रहे हैं आप दिसंबर टर्म्स के लिए, तो आपको वहाँ पे 15 मंथ्स का ट्रेनिंग करना होगा। जो पहले से ही हैं उस इंटरमीडिएट में उनको शायद नहीं करना होगा, या फिर जो फाइनल में आ चुके हैं उनको नहीं करना है। तो ये एक काफ़ी अपॉर्चुनिटी अच्छी होने वाली है। अब देखते हैं कि इसका क्या इम्पैक्ट पड़ता है आपके प्रैक्टिकल एक्सपोजर पे। सेकेंड पॉइंट यहाँ पे है, the training scheme will be applicable for the students registering intermediate course for December। तो यही वर्ड फिर से यहाँ पे लिखा गया है, जो रजिस्टर करने वाले हैं आपका दिसंबर 2020 टर्म्स के लिए, जो पहले से ही फाइनल में है उन पे ये अप्लीकेबल नहीं होने वाला है। अब यहाँ पे बताया गया थर्ड नंबर में, detail training scheme along with the all terms and condition will be notified soon। तो काफ़ी जल्दी ही इससे रिलेटेड सारी डिटेल इन्फॉर्मेशन आने वाली है। तो यहाँ पे 6 महीने के बजाय 15 मंथ्स हो गया। जो नए रजिस्ट्रेशन होने वाले हैं स्टूडेंट 2020 दिसंबर टर्म से अप्लीकेबल हो जाएगा, जो उसके लिए रजिस्टर करेंगे।
ये चीज़ बताई गई है। और डिटेल Notification क्या है इसका वो भी आपको जल्दी ही मिल जाएगा। यहाँ पे ये Notification जिसका लंबे समय से वेट था वो आ चुका है। तो अब जो भी नए रजिस्ट्रेशन है वो ध्यान देंगे, आपको यहाँ पे जो है 15 मंथ्स का ट्रेनिंग करना होगा इंस्टेड ऑफ 6 मंथ्स। तो देखते हैं स्टूडेंट में क्या क्या रिएक्शन है, आप भी अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए इससे आपको क्या फ़ायदा क्या नुकसान है, क्या आप इस न्यूज़ से इत्तेफाक रखते हैं, आपको ये अच्छा लगा या नहीं लगा। क्योंकि ट्रेनिंग तो आप अपने हिसाब से 2 ईयर का भी कर सकते हैं और उसके बाद एग्ज़ाम दे सकते हैं, ये आपकी मर्जी है। बट यहाँ पे अब आपको 15 मंथ्स तो कंपलसरी कर दिया गया है, यानी 9 मंथ्स का यहाँ पे चेंजेस हो जाएगा। आप 9 मंथ्स डिले एग्ज़ाम देंगे, जो 6 महीने बाद ही दे पा रहे थे, तो अब आप 9 महीने और उसमें ऐड हो जाएंगे आपके। सो टोटल 15 मंथ्स का डिले आप एग्ज़ाम दे सकते हैं CMA, अगर आपको क्वालिफाई करना है, फाइनल एग्ज़ाम देना है तो ये ट्रेनिंग हो गया है। तो ये काफ़ी अच्छी और गुड न्यूज़ भी है। और देखते हैं आप लोग का कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए आपको कैसा लगा। So thank you friends for watching this video. ऐसे ही जॉब अपडेट्स, Notification और अदर इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। Thank you.